भाइयों, ये देख लीजिए, मैं chia के खेत में खड़ा हूँ और दिखा रहा हूँ कि आपको कि chia me kon sa rog आता है। लोग बोलते हैं कि chia me rog नहीं आता, chia में इल्ली भी लगती है। हमने एक बार इल्ली की दवा स्प्रे की थी और अभी बहुत ज़्यादा ठंड गिर रही थी और पूरा मौसम ख़राब था। तो मौसम ख़राब होने की वजह से इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आई है। दिन भर ओस गिर रही थी, उसकी वजह से ये देख सकते हैं आप, ये देख लीजिए आप, ये बीच में सूख गई है। ये ये समस्या कुछ बालियों में आई है हमारे इसमें, देख सकते हैं आप, ये ये देख सकते हैं आप, कुछ कुछ बोलियों, कुछ कुछ बालियाँ जो है वो ख़राब हो चुकी है इस मौसम की वजह से। तो ये हमने क्या थोड़ा जल्दी लगा लिया था, उसकी वजह से इसमें ये ये वाली प्रॉब्लम आई है, कुछ बालियाँ सूख गई है। और अभी टेम्परेचर भी दस से नीचे नहीं गया था, लेकिन दिन भर ओस गिरने की वजह से सभी फसलों में नुकसान हुआ है और chia में भी हुआ है। तो ये वाली प्रॉब्लम आई है इसमें और इसका कोई रोग नहीं है, कोई रोक टोक भी नहीं है, क्योंकि जब मौसम ही ख़राब हो तो उसका आप कुछ नहीं कर सकते। और इसके अलावा इसमें इल्ली लगती है और इसके अलावा इसमें मच्छर वच्छर आते नहीं है बिल्कुल भी। और साथ में इसमें आप इसकी बो, बुआई जो करते हैं, हमने थोड़ी सी जल्दी कर ली थी। इसकी बुआई इस हिसाब से करें कि ये जनवरी में इसमें बालियाँ ना आए। मतलब इसको मैंने इसको दस अक्टूबर के आसपास बो दिया था, तो इसको आप लगभग एक महीने बाद बोएँ। इसको मतलब पंद्रह नवंबर के आसपास इसकी बोनी करना चाहिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि अगर आप पंद्रह नवंबर के आसपास इसकी बोनी करेंगे तो इसमें फिर ठंड निकल जाती है और इसमें रोग नहीं लगता। ये काफ़ी अच्छे रहते हैं। और इसमें सिर्फ पानी भी आपको इसमें चार से पाँच ही पिलाना चाहिए, ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं लगती, पाँच पानी में पक जाती है। और सात सौ ग्राम बीज डालना होता है इसमें। बीज भी एक बीघे में सात सौ ग्राम और एक एकड़ के लिए लगभग बारह सौ से तेरह सौ ग्राम एक एकड़ में डालना है, इससे ज़्यादा आपको बीज नहीं डालना है। और ये देख सकते हैं आप, काफ़ी बढ़िया chia है मेरी। और मैंने इसमें बहुत सर्च किया था पहले भी कि chia के साइज़ का उत्पादन भी अच्छा आता है। लगभग आपको इसका उत्पादन भी एक एक एकड़ में बता रहा हूँ मैं आपको, सात कुंटल के समथिंग एक एकड़ में आ जाता है। और ये बस मैं एक बात का ध्यान रखें कि ये थोड़ी सी ठंड में जलने की समस्या आती है इसमें, तो इसके लिए आपको वही पंद्रह नवंबर के आसपास की बोनी करना चाहिए ताकि ये ठंड में ना जले। और जब अगर ये जल भी जाती है तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती, इसको वापस पानी पिला दीजिए, ये वापस इसमें नए बेड़े फूट जाते हैं और ये वापस चल जाती है। आप देख सकते हैं आप एक एक पौधा कितना बड़ा है, ये देख सकते हैं आप, ये ये पूरा एक ही पौधा है। इसमें देख सकते हैं आप, ये एक बेड़ एक, एक इसमें चार है, पाँच मंजर हैं, छः मंजर हैं, ये ये भी दो और अभी आ रही है, आप देख सकते हैं ये। इसमें बहुत सारे पेड़ हैं, एक ये देख लीजिए, एक ये वाला, ये वाला, ये देखिए पूरा पौधा देख सकते हैं आप। ये एक पौधे में कम से कम साठ साठ सत्तर सत्तर मंजर हैं। काफ़ी अच्छी फसल है ये और इसका भाव भी पंद्रह सत्रह हज़ार के समथिंग रहता है एक क्विंटल का। तो काफ़ी अच्छी फसल है, ये आपको बोना चाहिए। और इसमें ज़्यादा समस्या कुछ है नहीं, आपको सिर्फ एक दो बार इल्ली की दवाई स्प्रे करना है इसमें। इसके अलावा आपको इसमें और कुछ दवाई देने की ज़रूरत नहीं लगती, बस पानी पिलाते रहिए आप इसको। और इसको कोई जानवर वानवर खाते भी नहीं हैं। ये देख लीजिए आप पूरी chia, ये पूरा खेत है। इसके अलावा इसमें आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, आप इसकी सिर्फ खेती करिए। ये देख सकते हैं आप पूरा। इसके अलावा आप इसको बारिश में भी लगा सकते हैं, अगस्त के महीने में आप इसको लगा सकते हैं बारिश में, ये अच्छा रहता है। अगस्त के महीने में लगा सकते हैं आप, उस समय भी ये बोई जाती है। और इधर आप नवंबर में लगा सकते हैं, दोनों महीने में आप इसको लगा सकते हैं। काफ़ी अच्छी फसल है।